दोस्तों, आज हम फिर से देखने वाले हैं प्रश्नावली 7.6। पिछले वीडियोज में हम प्रश्न नंबर 20 तक हल कर चुके हैं। आज हम हल करेंगे प्रश्न नंबर 21 और प्रश्न नंबर 22 और फिर दो बहुविकल्पी प्रश्न, प्रश्न नंबर 23 और प्रश्न नंबर 24। सभी प्रश्नों को हम खंडशः समाकलन से हल करेंगे। प्रश्न नंबर 21 है e की power two x into sine x. सबसे पहले इसको i बराबर में लिख लेंगे इंटीग्रेशन e की power two x sine x d x. अब यहाँ एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है और एक एक्सपोनेंशियल, तो ट्रिग्नोमेट्रिक वाले को हम I one करेंगे और ई वाले को आई टू। अब यहाँ खंडशः का प्रयोग कर देंगे, I equal to सबसे पहला प्रथम फलन को ऐसे ही और द्वितीय फलन का समाकलन माइनस इंटीग्रेशन ब्रैकेट प्रथम फलन का अवकलन इंटू द्वितीय फलन का समाकलन ब्रैकेट क्लोज पूरे ब्रैकेट का समाकलन। सो आई बराबर e की पावर टू एक्स, ई की पावर x का e की पावर x ही होगा, क्योंकि यहाँ टू एक्स लिखा हुआ है, अतः दो बटे में चला जाएगा, into sine x minus integration bracket. अब साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स होता है और e की पावर टू एक्स का समाकलन e की power two x upon two होगा और into cos x d x. I equal to e की power two x into sine x upon two और यहाँ हाफ को अगर हम बाहर निकाल लें तो अंदर e की power two x into cos x d x बचेगा। अब सवाल एकदम पुनः इसकी तरह बन गया है, बस यहाँ हाफ बाहर है। अब हमें इसका समाकलन करने के लिए पुनः खंडशः का प्रयोग करना होगा, फिर से I one और यह आई टू। सो आई बराबर इसको ऐसे ही लिखते रहेंगे, e की power two x sine x upon two minus half. अब यहाँ खंडशः का प्रयोग कर देंगे, प्रथम पद ऐसे ही, द्वितीय का समाकलन माइनस इंटीग्रेशन ब्रैकेट प्रथम का अवकलन इंटू द्वितीय का समाकलन, bracket close d x main bracket close. I equal to e की power two x sine x upon two minus half बड़ा ब्रैकेट। पुनः e की पावर टू एक्स का समाकलन e की power two x upon two होगा और into cos x minus integration. यहाँ पर भी वही रहेगा, e की power two x upon two into cos x का अवकलन माइनस साइन एक्स होता है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, यहाँ sine x d x main bracket close. अब यह e की power two x into sine x d x I का मान है, I equal to e की power two x into sine x upon minus. अब यहाँ हम ब्रैकेट को खोल सकते हैं, half into half one upon four e की power two x into cos x. अब यहाँ माइनस वन अपॉन फोर, अब यह आई का मान है e की power two x sine x d x. अब हम आई को एक तरफ ले आएंगे, सो यहाँ हो जाएगा i plus one upon four I equal to e की power two x sine x upon two और माइनस ई की power two x cos x upon four. यहाँ पाँच बटा चार आई हो जाएगा बराबर ई की power two x sine x. हम यहाँ चाहें तो एलसीएम ले लें, माइनस ई की power two x into cos x upon four, four और फोर कैंसिल हो जाएंगे। अब आई का मान हो जाएगा एक बटा पाँच। यहाँ e की पावर टू एक्स को भी हम कॉमन निकाल सकते हैं, यहाँ क्या बचेगा two sine x minus cos x और प्लस सी। प्रश्न संख्या 22 है, sine inverse two x upon one plus x square. सबसे पहले I equal to integration sine inverse two x upon one plus x square.
d x. यहाँ हम x बराबर tan t मान सकते हैं, क्योंकि two tan t upon one plus tan square sine का सूत्र होता है। अवकलन करेंगे तो हो जाएगा डी एक्स बराबर सेक स्क्वायर टी और डी टी। अब यहाँ मान रख सकते हैं, I equal to integration sine inverse x का मान tan t, so two tan t upon one plus tan square t और डी एक्स का मान sec square t d t. So I equal to, अब यह साइन टू थीटा का सूत्र होता है, सो यहाँ हो जाएगा sine inverse sine two t into sec square t and d t. Sine और साइन कैंसिल हो जाएंगे, I equal to दो को बाहर निकाल लीजिए, t into sec square t and d t. अब हमारे पास दो फलन हैं, एक अल्जेब्रिक है और एक ट्रिग्नोमेट्रिक, तो हम अल्जेब्रिक वाले को I one और इसको आई टू मान के चलेंगे। खंडसा का प्रयोग कर देंगे, दो बाहर, यहाँ प्रथम फलन ऐसे ही और द्वितीय का समाकलन माइनस इंटीग्रेशन ब्रैकेट प्रथम का अवकलन और पुनः द्वितीय का समाकलन ब्रैकेट क्लोज पूरे ब्रैकेट का समाकलन। सो आई बराबर यहाँ sec square t, sec square t का समाकलन tan t होता है, यहाँ हो जाएगा t tan t minus, अब यहाँ t का अवकलन तो एक होगा, तो यहाँ केवल सेक स्क्वायर टी का समाकलन tan t ही बचेगा, tan t d t. I equal to two t into tan t. अब tan t का समाकलन माइनस लॉग कॉस एक्स होता है, तो यहाँ प्लस हो जाएगा लॉग कॉस टी और प्लस सी। अब हमें केवल मान रखने हैं, I equal to two, टेन टी को हमने x माना था, सो x, यदि टेन टी एक्स है तो t का मान टेन इनवर्स एक्स होना चाहिए और प्लस लॉग। अब हमें कॉस का मान निकालना पड़ेगा। सबसे पहले हम कॉस टी को टेन में बदल लेंगे, तो कॉस को पहले तो हम वन अपॉन सेक लिख सकते हैं, पुनः वन अपॉन सेक को हम वन प्लस टेन स्क्वायर का अंडर रूट भी लिख सकते हैं। सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta, अर्थात कॉस का मान हो जाएगा वन अपॉन यहाँ वन प्लस एक्स स्क्वायर और प्लस सी। सो हमारा आंसर हो जाएगा I equal to, चाहे दो से गुणा कर लें, two x tan inverse x और यह संख्या ऊपर जाएगी तो minus two log under root one plus x square और प्लस सी। लॉग के आगे जो संख्या होती है वह घातें बन जाएंगी। So I equal to two x tan inverse x minus log one plus x square और प्लस सी। प्रश्न संख्या तेईस है, integration of x square e की power x cube d x. सबसे पहले आई में लिख लेना एक्स स्क्वायर ई की power x cube d x. अब यहाँ एक्स क्यूब है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, हमें ज्ञात है कि एक्स क्यूब का यदि हम अवकलन करेंगे तो उसमें एक्स स्क्वायर आएगा, तो यहाँ हम मान लेंगे, माना एक्स क्यूब बराबर टी, अवकलन करेंगे three x square d x equal to d t, three को उधर ले जाएंगे, x square d x equal to d t upon three. अब आई में मान रखेंगे, I equal to x square d x का मान तो डी टी अपॉन थ्री होगा, अपॉन थ्री को बाहर निकाल लेंगे। अब ई की पावर एक्स क्यूब अर्थात ई की पावर टी और डी टी, ई की पावर टी का ई की पावर टी होगा, so one upon three e की पावर टी और प्लस सी। अब हम चाहें तो टी का मान रख सकते हैं, सो एक बटा तीन ई की पावर एक्स क्यूब और प्लस सी। प्रश्न संख्या चौबीस है, ई की power x sec x into one plus tan x d x, इसे ही हम आई मान लेंगे।
I equal to, सबसे पहले हम यहां गुणा कर लेंगे, e की power x sec x d x और दूसरा पद हो जाएगा e की power x sec x tan x d x. अब हमें ज्ञात है कि sec x का अवकलन करने पर sec x into tan x आता है, अतः इसका अवकलन यह लिखा हुआ है। अतः हमें केवल इस पद में खंडशः समाकलन का प्रयोग करना होगा और यह वाला पद ऐसे ही कैंसिल हो जाएगा। सो आई बराबर यहाँ हम प्रयोग कर लेंगे, यह I one होगा और यह वाला आई टू होगा। सबसे पहले sec x और ई एक्स का समाकलन और माइनस इंटीग्रेशन प्रथम फलन का अवकलन sec x और ई एक्स का समाकलन, ब्रैकेट क्लोज, पूरे का समाकलन, और इस वाले पद को हम ऐसे ही उतारेंगे, e की power x sec x tan x d x. I equal to e की पावर x तो e की पावर x ही रहेगी, e की पावर x sec x और यहाँ माइनस इंटीग्रेशन, सबसे पहले e की पावर x को लिख लेंगे। अब यहाँ sec x का अवकलन sec x into tan x होता है dx, और इस वाले फलन को पुनः ऐसे ही उतारेंगे। अब यह फलन और यह फलन दोनों सेम सेम है, चिन्ह अलग अलग हैं, कैंसिल हो जाएंगे। सो हमारा उत्तर आ जाएगा i बराबर e की power x sec x plus c।